नमस्कार बच्चों बहुत बहुत स्वागत है आपका Hindi काव्य जगत में। आज हम पढ़ेंगे नवीं कक्षा हेतु निर्धारित क्षितिज भाग एक के काव्य खंड में संकलित कविता यमराज की दिशा। और बच्चों, जिसके रचनाकार हैं Hindi साहित्य के जाने माने कवि चंद्रकांत देवताले। बच्चों, कविता पढ़ने से पूर्व आइए जान लेते हैं संक्षिप्त परिचय चंद्रकांत देवताले जी का। चंद्रकांत देवताले का जन्म सन 1936 में गांव जौलखेड़ा, जिला बैतूल, मध्य प्रदेश में हुआ। उच्च शिक्षा इंदौर से हुई तथा पीएचडी सागर विश्वविद्यालय सागर से। साठोत्तरी Hindi कविता के प्रमुख हस्ताक्षर देवताले जी उच्च शिक्षा में अध्यापन कार्य से संबद्ध रहे हैं। देवताले जी की प्रमुख कृतियां हैं हड्डियों में छिपा ज्वर, दीवारों पर खून से, लकड़बग्घा हंस रहा है, भूखंड तप रहा है, पत्थर की बेंच, इतनी पत्थर रोशनी, उजाड़ में संग्रहालय आदि। देवताले जी दे, देवताले जी अनेक पुरस्कारों से सम्मानित हुए। माखनलाल चतुर्वेदी पुरस्कार, मध्य प्रदेश शासन का शिखर सम्मान। उनकी कविताओं के अनुवाद प्रायः सभी भारतीय भाषाओं में और कई विदेशी भाषाओं में हुए हैं। बच्चों, देवताले जी की कविता की जड़ें गांव, कस्बों और निम्न वर्ग के जीवन में हैं। मतलब जो देवताले जी की रचनाएं हैं, जो उन्होंने कविताएं लिखी हैं, वो किससे जुड़ी हुई हैं? ग्रामीण संस्कृति से और निम्न वर्ग के लोगों के जीवन से, जिसको उन्होंने बहुत पास से देखा है। उसमें मानव जीवन अपनी विविधता और विडंबनाओं के साथ उपस्थित हुआ है। कवि में जहाँ व्यवस्था की कुरूपता के खिलाफ गुस्सा है, वहीं मानवीय प्रेम भाव भी है। वह अपनी बात सीधे और मारक ढंग से कहता है। कवि की भाषा में अत्यंत पारदर्शिता और एक विरल संगीतात्मकता दिखाई देती है। बच्चों, कविता में, प्रस्तुत कविता में यानी यमराज की दिशा, इसमें कवि ने क्या बताने का प्रयास किया है, आइए जान लेते हैं। संकलित कविता में कवि सभ्यता के विकास की खतरनाक दिशा की ओर इशारा करते हुए कहना चाहता है कि जीवन विरोधी ताकतें चारों तरफ फैलती जा रही हैं।
जीवन के दुख दर्द के बीच जीती माँ अपशकुन के रूप में जिस भय की चर्चा करती थी, अब वह सिर्फ़ दक्षिण दिशा में ही नहीं है, सर्वव्यापक है। मतलब आज चारों तरफ़ क्या है, जीवन विरोधी ताकतों का ही साम्राज्य है। सभी तरफ़ फैलते विध्वंस, हिंसा और मृत्यु के चिन्हों की ओर इंगित करके कवि इस चुनौती के सामने खड़े होने का मौन आह्वान करता है। यानी आज हम सब के लिए यह एक बहुत बड़ी चुनौती बन गई है। आइए बच्चों, बढ़ते हैं कविता की ओर। यमराज की दिशा। यमराज किसको कहते हैं? यमराज कहते हैं मृत्यु के देवता को, ऐसा माना जाता है। आइए आरंभ करते हैं कविता। माँ की ईश्वर से मुलाकात हुई या नहीं, कहना मुश्किल है, पर वह जताती थी जैसे ईश्वर से उसकी बातचीत होती रहती है और उससे प्राप्त सलाहों के अनुसार ज़िंदगी जीने और दुख बर्दाश्त करने के रास्ते खोज लेती है। मतलब कवि क्या कहते हैं कि मेरी माँ की कभी ईश्वर से मुलाकात हुई या नहीं हुई, मेरी माँ कभी ईश्वर से मिली या नहीं, यह तो कहना कठिन है, ये कवि को नहीं पता। लेकिन कवि कहते हैं कि उनकी माँ ऐसे जताती थी, ऐसे दिखाती थी कि जैसे साक्षात रूप से उनकी ईश्वर से बात होती रहती है और जो ईश्वर उन्हें सलाह देते हैं उसी के अनुसार ज़िंदगी जीने और दुख बर्दाश्त करने के रास्ते वह खोज लेती है। तो बच्चों देखिए, बचपन में हम अपनी माँ से बहुत कुछ सीखते हैं और प्रायः इन सीखों में जो माँ हमें शिक्षा देती है उनमें नैतिकता और मानवीय मूल्य विशेषतः जुड़े रहते हैं। और हर माँ अपने बच्चे को हर वह सीख देती है, हर वह शिक्षा देना चाहती है जिससे कि उसका बच्चा एक नेक इंसान बने और दुनिया की बुरी नज़र से वह बचा रहे। इसके लिए वह जब तक जिंदा रहती है तब तक अपने बच्चे को सचेत करती रहती है, सिखाती रहती है, कुछ ना कुछ बताती रहती है, कभी कहानी सुनाकर तो कभी ईश्वरीय शक्ति का भय दिखाकर। तो कवि की माँ भी कुछ ऐसी ही है। तो उसने भी कवि को कुछ बचपन में सिखाया और जो सिखाया वो बच्चों जीवन भर कवि के साथ रहा। उसी के आधार पर कवि क्या कहता है कि मेरी माँ की ईश्वर से शायद कभी मुलाकात हुई कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन वो ऐसे जताती थी कि जैसे समय समय पर वह ईश्वर से बातचीत करती रहती है। और ऐसा लगता है कि जैसे जो भी भगवान उन्हें सलाह देते हैं, वह सलाह <clears throat> ही उनकी वह वह ताकत बन जाती है जो उसको बड़े से बड़ा दुख सहने की हिम्मत देती है। बड़ी से बड़ी चुनौती का सामना वह कर लेती है। तो बच्चों, इससे क्या पता चलता है कि कवि की माँ की ईश्वर में बहुत अधिक श्रद्धा थी। इसका कारण क्या हो सकता है? बहुत उनका अटूट विश्वास था भगवान में और कवि का विश्वास था अपनी माँ पर। तो इसीलिए कवि ने ऐसा कहा है। अगले काव्यांश पर बढ़ते हैं। माँ ने एक बार मुझसे कहा था, दक्षिण की तरफ़ पैर करके मत सोना, वह मृत्यु की दिशा है और यमराज को क्रुद्ध करना बुद्धिमानी की बात नहीं। देखो बच्चों, बहुत सरल और सहज भाषा में कवि ने ये पंक्तियाँ लिखी हैं। माँ ने एक बार मुझसे कहा था, कवि क्या बताते हैं कि एक बार उनकी माँ ने बचपन में कवि को समझाया था, बताया था कि दक्षिण की ओर पैर के, पैर करके कभी मत सोना। क्यों नहीं सोना? क्योंकि वह मृत्यु की दिशा है और यमराज को क्रुद्ध करना बुद्धिमान की, बुद्धिमानी की बात नहीं। और जो दक्षिण दिशा है वह यमराज की दिशा है। बच्चों, दक्षिण दिशा को लेकर हमारे समाज में तरह तरह की मान्यताएँ हैं। अक्सर माएँ बच्चों को बचपन में भी बताती हैं, जैसे कवि की माँ ने बताया, भाई दक्षिण की ओर पैर करके मत सोना। अधिकांशतः लोग ऐसा मानते हैं। तो इसके पीछे बहुत सारी धारणाएँ हैं, जैसे दक्षिण की ओर क्या है? लंका है। लंका के राजा कौन है? रावण है। और रावण का आचरण कैसा था? दुराचार से भरा हुआ था। तो इसीलिए कवि की माँ ने भी शायद संभवतः ऐसा कहा होगा कि बुरे आचरण की ओर देखना तो क्या, पैर भी नहीं करना। तो ऐसी बहुत सारी धारणाएँ हैं जो हमें सिखाने के लिए किसी ना किसी तरह से हमने इससे जोड़ दिया ताकि हम उस गलत बात की ओर मुख भी न करें, उससे विमुख ही रहें। तो कवि ने उस बात को मान लिया। माँ ने बताया था कि यमराज को क्रोधित करना नहीं, अगर उनको गुस्सा आ गया वो तो सिर्फ मृत्यु ही देते हैं। तो मारे इस भय के कवि ने क्या किया, सदा इस बात को अपने मन में बैठा लिया और यह बात कवि के मन में इस कदर घर कर गई कि कवि ने कभी दक्षिण की ओर पैर करके सोया ही नहीं। दक्षिण की ओर कवि ने कभी भी पैर नहीं किए, वह कभी नहीं सोया दक्षिण की ओर पैर करके। आगे कवि क्या कहते हैं, तब मैं छोटा था और मैंने यमराज के घर का पता पूछ लिया था।
बच्चों, बचपन में बच्चे ना जाने कैसे कैसे प्रश्न करते हैं, क्योंकि बच्चे बड़े उत्सुकता वाले होते हैं, जिज्ञासु होते हैं। जिज्ञासा के वशीभूत न जाने क्या क्या प्रश्न कर बैठते हैं। तो जब कवि की माँ ने कवि को बताया होगा कि भाई दक्षिण की ओर पैर करके मत सोना, कवि ने पूछा होगा क्यों, तो माँ ने बता दिया होगा भाई वह तो यमराज की दिशा है। और तब कभी कवि के मन में प्रश्न आया होगा, कवि के बाल मन में, और उन्होंने माँ से यमराज के घर का पता पूछ लिया कि मुझे बताओ तो यमराज रहते कहाँ हैं। तो उनकी माँ ने बताया, तुम जहाँ भी हो वहाँ से हमेशा दक्षिण दिशा में। कि यमराज का घर कहाँ है, जहाँ पर भी हो वहीं से अंदाज़ा लगा लेना कि वहाँ से ही यमराज का घर है। ठीक है, कवि ने बात को मान लिया और पूरी तरह से इस बात का पालन किया और कवि के मन में जिज्ञासा बढ़ती गई कि यमराज का घर कैसा है, कैसा होगा। पुनः कवि बताते हैं, माँ की समझाइश के बाद दक्षिण दिशा में पैर करके मैं कभी नहीं सोया। कवि पूर्णतः स्वीकार करते हैं कि माँ ने जब ये समझा दिया कि भाई दक्षिण की ओर पैर करके नहीं सोना, तो मैं कभी सोया ही नहीं। और इस बात से कवि को लाभ क्या हुआ? सबसे बड़ा लाभ यह हुआ कि दक्षिण दिशा पहचानने में मुझे कभी मुश्किल का सामना नहीं करना पड़ा। दक्षिण दिशा की पहचान पक्की हो गई। दक्षिण दिशा को पहचानने में कवि को कभी किसी कठिनाई का सामना नहीं करना पड़ा। अब कवि क्या कहते हैं आगे, मैं दक्षिण में दूर दूर तक गया और मुझे हमेशा माँ की याद आई। दक्षिण को लांघ लेना संभव नहीं था, होता छोर तक पहुँच पाना तो यमराज का घर देख लेता। कवि क्या कहते हैं कि मैं दक्षिण दिशा में दूर दूर तक गया। अब कभी बड़ा हो गया, कभी नौकरी के सिलसिले में गया होगा, कभी वैसे ही घूमने गए होंगे। तो कवि क्या कहते हैं, मैं दूर दूर तक गया दक्षिण में, और माँ की बात हमेशा कवि के मन में रही, हमेशा उनको याद रही, और जब तब उन्हें याद आती रहती थी जहाँ भी वो जाते कि ये बात दक्षिण को लांघ लेना संभव नहीं था। अब दक्षिण दिशा को कैसे लांघे, क्यों नहीं लांघ सकता था? होता छोर तक पहुँच पाना। अगर कोई किनारा होता निश्चित रूप से, भाई देखो यहाँ तक जो है यमराज का घर है, ये ऐसे ऐसे यहाँ तक बाउंड्री बाउंड्री है दक्षिण दिशा की, तो यहाँ तक दक्षिण दिशा है, तो मैं निश्चित रूप से क्या करता, यमराज के घर तक पहुँच जाता और यमराज के घर को देख लेता। लेकिन ऐसा संभव नहीं था क्योंकि दिशा का कोई और छोर नहीं होता।
पर आज जिधर भी पैर करके सो, वही दक्षिण दिशा हो जाती है। सभी दिशाओं में यमराज के आलीशान महल हैं और वे सभी में एक साथ अपनी दहकती आँखों से विराजते हैं। देखो बच्चों, कवि क्या कहता है कि आज जिधर भी पैर करके सो, कैसा लगता है कि सारी दिशाएँ कैसी हो गई, मानो दक्षिण दिशा हो गई हैं। क्योंकि कवि को तो बहुत अच्छे से पहचान थी कि माँ की जो दुनिया कभी हुआ करती थी, वो तो माँ, वो तो बहुत बढ़िया दुनिया थी, सीधी सरल दुनिया थी, सीधा संसार था, निश्चल, बिल्कुल निर्मल। लेकिन आज कवि को समझ में ही नहीं आता कि दक्षिण दिशा है कौन सी, क्योंकि माँ ने तो कहा था जिधर दक्षिण दिशा किधर है वह तो मृत्यु की दिशा है। आज कवि को चारों ओर मौत नजर आती है, मृत्यु का तांडव कहीं भी शुरू हो जाता है। तब कवि दुविधा में पड़ जाता है कि कौन सी है दक्षिण दिशा, जो माँ ने बताई थी वह तो है नहीं, आज वो दिशा ही नहीं रही। आज क्या है, सभी दिशाओं में यमराज के आलीशान क्या है, महल, आलीशान महल हैं और वे सभी में एक साथ अपनी दहकती आँखों सहित विराजते हैं। आज कवि क्या देखता है कि चारों दिशाओं में, चारों ओर जहाँ भी देखता है कि मौत के सौदागर बैठे हैं। सफ़ेद पोश लोग जो हैं वे बड़े बड़े आलीशान महलों में विराजमान हैं यमराज की शक्ल में। आज कवि को सही मतलब समझ में आया कि यमराज किसको कहते हैं। यानी ये ऐसे लोग हैं जिन्होंने किस किस रूप में चारों ओर भय, आतंक, भ्रष्टाचार, हिंसा फैला रखा है। आज स्थिति क्या है कि व्यक्ति कहीं पर भी सुरक्षित नहीं है, ना वह घर में सुरक्षित और न ही बाहर सुरक्षित। ऐसे वो लोग जो पूंजीपति हैं, शोषक हैं, सामान्य जन का शोषण करते हैं, ऐसे वो यमराज हैं। और यमराज बच्चों किस किस रूप में विराजमान है? आज समाज में न जाने विभिन्न रूपों में किस रूप में सामने यमराज दिखाई देते हैं। कहीं भ्रष्टाचारी पुलिस वाले के रूप में, कहीं लालची डॉक्टर के रूप में, कहीं ढोंगी ढोंगी संतों के रूप में। तो यही है यमराज के। कोई यमराज ऐसा नहीं है कि सींगों वाला और भैंसे पर सवार होकर यमराज आएगा, उसी को हम यमराज कहेंगे। नहीं, जो किसी को मृत्यु देता है, किसी के जीवन का विरोधी है, वही यमराज है। और ऐसे यमराज आज समाज में चारों ओर फैल गए हैं, इसीलिए कवि भूल गया कि दक्षिण दिशा कौन सी है। अंत में कवि क्या कहता है कि माँ अब है नहीं, माँ अब नहीं है और यमराज की दिशा भी वह नहीं रही जो माँ जानती थी। मतलब जो माँ की दुनिया थी, बहुत सीधी सरल थी। माँ जो बात बताती थी, सीधी सच्ची बात बताती थी, क्योंकि बचपन में जो माएँ बच्चों को बताती हैं और वो ज़माना भी अब नहीं रहा जो माँ का ज़माना था। उस समय क्या था कि बच्चों को विशेष रूप से एक चीज़ से दूर रहने को कहा, भाई देखो इस चीज़ से तुम्हें खतरा है, इससे दूर रहना। जैसे कवि की माँ ने बचपन में कवि को बता दिया, भाई ये दक्षिण दिशा है, इधर मुँह करके तुमने नहीं सोना, पैर भी नहीं करने। कवि समझ गया। लेकिन जब कवि बड़ा हुआ तो माँ की वह सीख सदैव उसके साथ रही और आज कवि सोचता है गहनता से कि और दुखी भी है और आक्रोश भी है कवि के मन में कि आज मेरी माँ तो नहीं है, लेकिन आज यमराज की वह दिशा भी नहीं रही जिसके विषय में मुझे कभी माँ ने बताया था। आज तो जीवन विरोधी ताकतें, खतरनाक व्यक्ति चारों ओर दिखाई देते हैं। बड़े बड़े आलीशान महलों में वो समाये हुए हैं और सामान्य जन को वहीं बैठे हुए घूरते हैं, जिनका मकसद केवल और केवल अपना स्वार्थ साधना है, ऐशो आराम का जीवन जीना है और उसके लिए चाहे कितने भी लोगों को मौत के मुंह में धकेलना पड़े, ये लोग नहीं सकुचाते। तो ऐसा वातावरण, ऐसा खतरनाक समय देखकर कवि परेशान है और अपनी माँ को याद करता है। तो बच्चों, ये थी हमारी कविता जो पूर्ण हो चुकी। आगे आगे चलते हैं अभ्यास कार्य की ओर, यानी प्रश्नोत्तर की ओर। पहला प्रश्न है, चर्चा कर लेते हैं प्रश्नों पर और आपने फिर स्वयं ही बहुत सधे हुए शब्दों में, सटीक वाक्यों में आपने इन प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। तो आइए संक्षिप्त रूप से चर्चा कर लेते हैं प्रश्नों पर। प्रश्न संख्या एक, कवि को दक्षिण दिशा पहचानने में कभी मुश्किल क्यों नहीं हुई? बच्चों, दक्षिण दिशा पहचानने में कवि को क्यों मुश्किल नहीं हुई? क्योंकि कवि की माँ ने बचपन में बहुत अच्छे तरीके से कवि को समझा दिया था कि तुमने दक्षिण की ओर पैर करके नहीं सोना, और कवि ने उस बात को मान लिया था और यही कारण था कि कवि को कभी भी दक्षिण दिशा पहचानने में कठिनाई नहीं हुई।
दूसरा प्रश्न है, कवि ने ऐसा क्यों कहा कि दक्षिण दिशा को लांघ लेना संभव नहीं था? ऐसा क्यों कहा क्यों कहा होगा बच्चों कवि ने कि बचपन से ही कवि के मन में यह बात घर कर चुकी थी कि दक्षिण दिशा की ओर पैर करके नहीं सोना। उसके मन में यह अवधारणा बन चुकी थी कि दक्षिण दिशा की ओर पैर करके सोने से मृत्यु के देवताओं को क्रोध आ जाता है और वह बदले में मृत्यु दे देते हैं। तो मृत्यु के भय से कवि जीवन भर डरता रहा, उसका मन जीवन भर आशंकित रहा। इसलिए बच्चों, कवि के लिए जीवन भर ऐसा लगा कि मैं दक्षिण दिशा को नहीं लांघ पाऊँगा, तो यही कारण था कि वह उसके लिए दक्षिण दिशा को लांघ पाना संभव नहीं था। मृत्यु को लेकर वह डरा, भय उसके मन में समा गया था, जीवन भर वह इसी आशंका में जीता रहा। तीसरा प्रश्न है, कवि के अनुसार आज हर दिशा दक्षिण दिशा क्यों हो गई? आज हर दिशा दक्षिण दिशा क्यों दिखाई देती है? क्योंकि बच्चों, आज जीवन, आज मानव जीवन कहीं भी सुरक्षित नहीं है। अभी मैंने आपको बताया कि न तो व्यक्ति अपने घर में सुरक्षित है, न बाहर सुरक्षित है। आज चारों ओर बढ़ती हिंसा, मनुष्य की बढ़ती स्वार्थ प्रवृत्ति और बढ़ते असंतोष ने एक ऐसा भयावह वातावरण पैदा कर दिया कि मनुष्य अपने आप को हर वक्त एक अनजाने भय से घिरा पाता है। आज बच्चों, विज्ञान ने जहाँ एक और इतनी उन्नति कर ली है कि जिसके बल पर आज वह चाँद तक पहुँच चुका है, तो विज्ञान का दूसरा पहलू यह भी तो है कि आज ऐसे ऐसे उसने विध्वंसक हथियार बनाए हैं कि पलक झपकते ही हजारों लाखों व्यक्ति मौत के मुख में समा जाते हैं। आज जीवन विरोधी ताकतें इस कदर बढ़ चुकी हैं कि सर्वत्र मौत का साम्राज्य नजर आता है। आज सभ्यता के विकास की इस खतरनाक दिशा के कारण कवि कहता है कि आज हर दिशा दक्षिण दिशा बन गई है। तो बच्चों, इस तरह से आप इसका उत्तर लिखेंगे। चौथा प्रश्न है, भाव स्पष्ट कीजिए। सभी दिशाओं में यमराज के आलीशान महल हैं और वे सभी में एक साथ अपनी दहकती आँखों से विराजते हैं। तो बच्चों, आपको अभी अभी बताया है, अभी अभी हमने पढ़ा था ये काव्यांश में कि सभी दिशाओं में यमराज के आलीशान महल हैं कि आज जीवन विरोधी ताकतें बढ़ती जा रही हैं।
ऐसा खतरनाक वातावरण चारों ओर पैदा हो गया है कि जो लोग देखने में क्या क्या दिखाएँगे कि हमारे बहुत बड़े शुभ चिंतक हैं, ऐसे सफ़ेद पोश लोग समाज के और मानवता के सबसे बड़े शत्रु हैं। और ऐसे लोग केवल जिनका मकसद येन केन प्रकारेण धन कमाना होता है, ऐशो आराम का जीवन जीना होता है, तो जिसके लिए सामान्य जन को, आम आदमी को गाजर मूली की तरह काट फेंकते हैं। तो इसीलिए कवि ने कहा है कि आज सभी दिशाओं में ऐसे समाज के दुश्मन अपने बड़े बड़े विशाल महलों में रहते हैं और मानवता के शत्रु हैं और अपनी दहकती आँखों से, अपने बुरे इरादों से मनुष्य को, साधारण मनुष्यों को निशाना बनाए रखते हैं, उन पर वे नज़र रखते हैं। प्रश्न संख्या पाँच, पाँच का दो भाग हैं बच्चों प्रश्न पाँच के। कवि की माँ ईश्वर से प्रेरणा पाकर उसे कुछ मार्ग निर्देश देती है। आपकी माँ भी समय समय पर आपको सीख देती होंगी, बिल्कुल देती होंगी। और वह आपको क्या सीख देती है? पहला प्रश्न। पहले प्रश्न के उत्तर में हम क्या लिख सकते हैं कि माँ अपने अनुभवों के आधार पर हमें सही गलत का भेद करना सिखाती है, क्योंकि माँ तो बच्चे को हमेशा ही सिखाती है, हमें संस्कारवान बनाती है, कभी वो कहानी सुनाकर तो कभी ईश्वर का भय दिखाकर हमें हमेशा सच के रास्ते पर चलना सिखाती है। तो इस प्रकार से आप इसका उत्तर लिखेंगे। ख भाग, क्या उसकी हर सीख आपको उचित जान पड़ती है? यदि हाँ तो क्यों, और नहीं तो क्यों नहीं? देखिए बच्चों, माँ की हर सीख, हर शिक्षा बच्चे के लिए सदा उचित होती है, क्योंकि कोई भी माँ कभी भी अपने बच्चे का बुरा नहीं चाहती। माँ के लिए बच्चे कभी बड़े नहीं होते, चाहे वो कितने भी बड़े हो जाएं, माँ के लिए सदैव छोटे रहते हैं और माँ उन्हें बहुत बड़े हो जाने पर भी कुछ ना कुछ सिखाती रहती है कि बेटा ऐसे मत करो, ऐसे मत करो, ये नहीं करना या वो नहीं करना। तो बच्चों, माँ के पास जीवन के सही गलत पक्षों को परखने का अनुभव होता है। उसकी बात न मानकर हमें पछताना पड़ सकता है। इसलिए हर माँ के द्वारा दी गई सीख का हमें सदैव मान रखना चाहिए और उसे आत्मसात भी करना चाहिए। माँ के द्वारा दी गई कोई भी सीख कभी भी अनुचित नहीं होती।
और इसके बाद है पाठ्येतर सक्रियता। कवि का मानना है कि आज शोषणकारी ताकतें अधिक हावी हो रही हैं। आज की शोषणकारी शक्तियाँ विषय पर अनुच्छेद लिखिए। बच्चों, पूरी कविता पढ़ने के बाद इस विषय पर बहुत आराम से आप स्वयं एक अनुच्छेद लिखेंगे और ये मुझे चेक कराएँगे। आज ही आपने यह लिखना है, विवेकपूर्वक लिखना है, ठीक है। इससे पता लगेगा आप लोग, आप लोगों के अंदर कितनी रचनात्मकता है और ये आपने अपने ही विवेक से लिखना है, कहीं से भी आपको देखकर नकल करके नहीं लिखना। आज के लिए इतना ही। कल मिलते हैं फिर एक नई कविता के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।